हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे rimjhim class 1 hindi से चैप्टर नंबर 10, bander gaya Khet mein bhag। बच्चों, आप लोगों ने बंदर तो देखा ही होगा। जो बंदर होते हैं बहुत ही नटखट होते हैं, शरारती होते हैं, हर एक चीज़ फेंकते रहते हैं और उठा के तोड़ते फोड़ते रहते हैं। तो एक छोटा सा बंदर है, ये देखिए यहाँ पर जो बना हुआ है उसी के ऊपर यह एक कविता है। तो हम लोग अब कविता पढ़ते हैं। bander gaya Khet mein bhag, चुट्टर मुट्टर तोड़ा साग, आग जलाकर चट्टर मट्टर, साग पकाया खद्दर बद्दर, सापड़ सूपड़ खाया खूब, पोछा मुंह उखाड़ कर दूब, चलनी बिछा ओढ़कर सूप, डटकर सोया बंदर भूप। बच्चों, यह कविता एक छोटे बंदर के ऊपर आधारित है। जो बंदर खेत में भाग जाता है और भागकर जाता है, वहाँ पर जो खाने वाले घास होते हैं, जो खाने वाले पौधे होते हैं, उनको वह तोड़ता है और उसको तोड़कर क्या करता है, साग बनाता है और साग खाता है। खाने के बाद जब उसका पेट भर जाता है, पेट पूजा हो जाती है, तो उसको आलस लग जाती है, फिर वहीं पर वो सो जाता है। उसी पर यह कविता है। आइए हम लोग इसका अर्थ समझते हुए आगे बढ़ते हैं। bander gaya Khet mein bhag। एक बंदर है, छोटा सा नटखट बंदर है, वह क्या करता है, खेत में भाग जाता है। चुटर मुटर तोड़ा साग। साग होता है जो खाने वाले पत्ते होते हैं, खाने वाले पौधे होते हैं, उनकी पत्तियां जो हम लोग खाते हैं उसको क्या बोला जाता है, साग बोला जाता है। चुटर मुटर, टेढ़ा मेढ़ा, जैसे पाया हुआ तोड़ लिया। आग जलाकर चट्टर मट्टर, क्या किया, साग को लेके आया और आग जलाया एक पेड़ के नीचे, साग बनाया। साग पकाकर खद्दर बद्दर, उसके बाद साग पकाया, आग जलाकर साग पकाया और उसको खद्दर बद्दर करके खाना चालू कर दिया। सापड़ सूपड़ खाया खूब। सापड़ सूपड़ मीन्स होता है करके ऐसे टेढ़ा मेढ़ा करके ऐसे लीपा पोती करके उसने क्या किया, खूब सारा साग खा लिया। खाने के बाद पोछा मुंह उखाड़ कर दूब, जो घास होती हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, दूब कहते हैं। उसको उठाया, उसको उखाड़ा और अपना मुंह क्या हुआ, साफ कर लिया। आप लोग किससे अपना मुंह साफ करते हो, पानी से साफ करते हो। तो उसके पास पानी तो था नहीं, इसलिए वह क्या किया, दूब को उखाड़ा और अपना मुंह साफ कर लिया।
और उसके बाद उसको क्या हुआ, नींद आने लगी। फिर नींद कैसे कैसे सोता है वो? चलनी बिछा ओढ़ कर सूप, और चलनी को बिछा दिया ओढ़ कर सूप। आप लोग कैसे क्या ओढ़ते हो सोते वक्त? चद्दर ओढ़ते हो, रजाई ओढ़ते हो, कंबल ओढ़ते हो ना? तो वो क्या किया, सूप ओढ़ लिया। डट कर सोया बंदर भूप, और उसके बाद उसको गहरी नींद आ गई और डट कर और तक अच्छे से वह सोने लगा। बच्चों, bander gaya Khet mein bhag का अब हम लोग एक्सरसाइज करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या बिछाया क्या ओढ़ा? बंदर चलनी बिछाकर सूप ओढ़कर सो गया। लिखो, ये कैसे सोएंगे? नीचे जो दिए गए हैं जानवरों के नाम, वह क्या बिछाएंगे और क्या ओढ़ेंगे? हाथी पत्ते बिछाएगा और झाड़ियाँ ओढ़ेगा, लकड़ियाँ ओढ़ेगा, या केले के बड़े-बड़े पत्ते होते हैं उसको ओढ़ेगा, क्योंकि हाथी का आकार बहुत बड़ा होता है तो उसको बहुत बड़ा चीज़ ओढ़ने के लिए चाहिए। तो केले के पत्ते बड़े होते हैं, झाड़ियाँ बड़ी-बड़ी होती हैं, उसमें घुस जाएगा, वहीं पर पत्ते बिछाएगा और सो जाएगा। लकड़ियाँ, सूखी लकड़ियाँ तोड़कर उसको ओढ़ेगा। ठीक, अगला है चींटी। चींटी बहुत छोटी होती है और वो बिल बनाती है ज़मीन में, नीचे कुतर कुतर के अंदर, तो वो मिट्टी को ऐसे काटती रहती है और अपना घर बनाती है। उसी में मिट्टी को बिछाकर वो सो जाएगी या बालू को बिछाकर सोएगी, तिनका ओढ़ेगी या पराली ओढ़ेगी। ठीक, नेक्स्ट है गिलहरी। गिलहरी देखे हो ना आप लोग, जो पेड़ों पर फुदकती रहती है एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर और घास खाती है, फल खाती है। तो वो कैसे सोएगी, क्या बिछाकर सोएगी? घास बिछाकर सोएगी और पत्ते ओढ़ेगी। आम के पत्ते हो गए, नीम के पत्ते हो गए, पीपल के पत्ते हो। अगला है शेर। शेर तो बहुत भयानक होता है ना, सारे जानवर क्या होते हैं, उससे डरते रहते हैं, और जंगल का राजा भी शेर होता है, इसलिए वो जानवरों को मारता है और मारने के बाद उसको खाता भी है। उसी को खाकर उनके जो चमड़े होते हैं उसको बिछाकर वो सोता है। ठीक, और उसी के खाल और चमड़े जो होते हैं जब उसको ओढ़ता है, जब उसको ठंडी लगती है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग झटपट झटपट खटपट खटपट साग पकाया खद्दर बद्दर ना, इसी, इसी के तर्ज में हम लोग को लिखना है। साग पकाया खद्दर बद्दर। आप लोग खाना कैसे खाते हैं?
झटपट झटपट खाना खाते हो। पानी कैसे पीते हो? सुड़ सुपुड़ करके ऐसे करके पानी पिए जाता है। सोते कैसे हो? खर्राटे भर के सोते हो। और अगर पलंग पे सो रहे हो या कोई शरारत कर रहे हो, बदमाशी कर रहे हो, तो पलंग से नीचे धड़ाम धड़ाम करके लोग क्या करते हैं, नीचे गिर जाते हैं। भागो भागो। नेक्स्ट है भागो भागो, बंदर खेत से साग तोड़कर भागा। कौन कौन से काम करने के बाद तुम्हें भागना पड़ता है? ठीक, कौन कौन से आप काम करते हो तो किसी को देखकर या वैसे ही भागते हो। खेलते समय किसी के घर में अगर बॉल चली जाती है या किसी के किसी का ग्लास टूट जाता है या कोई डांटने लगता है तो खेलते खेलते क्या करते हो आप लोग, भागने लगते हो, डर जाते हो, डर के भागने लगते हो। होमवर्क भी नहीं पूरा करते तब भी क्या करते हो, सोचते हो अरे टीचर हमको देख न ले, तब भी भागते हो। ऐसे ही आप लोग जो जो चीज़ आप लोग करते हो, उल्टा सीधा काम करते हो, अच्छा काम करते हो, सुंदर काम करते हो, जिससे आपको शाबाशी भी मिलती है, अगर उसमें भागना पड़ता है तो आप लोग यहाँ इस लाइन में, इसमें, इसमें आप लोग यहाँ पर लिखो अपने टेक्स्ट बुक में। ठीक, अगला देखेंगे, इसमें कितनी तरह की टोपियाँ और पगड़ियाँ हैं बताओ। टोपियाँ क्या होती हैं और पगड़ियाँ क्या होती हैं? पगड़ी होती है एक बड़ा सा कपड़ा, जैसे साड़ी हो गया या धोती हो गया या अंगोछा हो गया, इससे हम लोग एक पार्टिकुलर आकार दे देते हैं जो सर में बांधते हैं, वो क्या कहलाती हैं, पगड़ियाँ कहलाती हैं। और टोपियाँ क्या होता है, एक छोटे से कपड़े को एक साइज में सिल के बना दिया जाता है, तो क्या हो गई, टोपियाँ हो गई। तो इसमें कितनी टोपियाँ हैं, थ्री टोपियाँ हैं। ठीक, कितनी टोपियाँ हैं, थ्री हैं। और पगड़ियाँ कितनी हैं, नाइन है और थ्री टोपियाँ हैं। ठीक, आप लोग काउंट करो, one two three four five six seven eight और नाइन नीचे लगा हुआ है नाइन। और ये क्या हो गई, पगड़ियाँ हो गई। और टोपियाँ कितनी हैं, वन टू थ्री, थ्री टोपियाँ हैं और नाइन पगड़ियाँ हैं।